है वेलकम तो माय चैनल यूनीक सीवर टैक्तूड आम डिसकसिंग हाउट टू क्रिएट स्ट्रक्चर थ्रूव रीडियल ग्रिड तो पिछले कुछ ट्यूटोरियल में हमने डिसकस किया था कि कैसे हम लीनियर और इरेगुलर ग्रिड के थ्रूव एक स्ट्रक्चर को क्रिएट कर सकते हैं Stad Pro Software में तो चलिए आज हम क्रिएट करते हैं Radial Grid के थूँ एक structure तो टुटोरियल स्टार्ट करने से पहले मेरा सबी वीवर से अनुरोधे कियो मेरे इस चैनल को लाइक शेरेंड सबस्क्राइब करें ताकि जो भी टेकनिकल वीडियो इस चैनल में आए वह आपको तुरंथ मिल सकें तो चलिए स्टार्ट करते कि कैसे हम Radial Grid के थूँ एक structure को create कर सकते हैं तो चलिए मैंने software को open कर लिया है तो हम सबसे पहले तो हम फाइल नेम डालेंगे ठीक है फाइल नेम डाल देते हैं हम Radial Grid ठीक है जी Radial Grid हमने फाइल नेम डाल दिया और location डाल दी है मैंने पहले सी project file state करके C drive में तो जहां पर भी आपको sufficient लगता है कि कहां आपने file save कर नहीं उदर आप save कर सकते हैं और types हमारा analytical रहेगा units हमारे matrix में रहेगी तो हम क्या करते है create option पे click करते हैं और yes ठीक है तुम्हार पास कुछ इस प्रकार का interface कुल जाएगा stat pro advanced connect edition का तो सबसे पहले हमें क्या करने grid में जाना है ठीक है grid में गए beam grid पे click किया beam grid पे click करने के वाल आपके पास default grid बनी है पर हमें radial grid पे work करने हैं तो हम क्या करेंगे create करेंगे grid को तो create option पे click करें और इदर से select करें radial option और नाम दे दे इसको capital R1 ठीक है और हमें structure create करने तो इसलिए हमें exit plane पे जाना है तो exit plane पे चले गए तो यह हमार पास कुछ constructions लाइन दिये जहां पे start angle, sweep, base, radius, radius 2, 1 ठीक है तो अभी हमने क्या करना है बेज मार पास है 10 हम क्या कर देते हैं 18 बेज कर देते हैं 18 बेज and radius 1 डाल देते हैं 10 और radius 2 डाल देते है 40 और base कर देते हैं इधर 3 और okay ठीक है तो आप देख सकते हैं कि मार पास एक grid create हो चुकी है side में dialogue box में देखे R1 radial करके grid create हो चुका है तो चलिए इसको open करते क्लिक करते इसके उपर ठीक है तो यह देखिए हमार पास एक radial grid create हो चुकी है ठीक है तो चलिए समझते हैं कि कैसे हमने inputs डाले थे तो edit option पे क्लिक करें थोड़ा सा जूम आउट करें करें इसे ठीक है तो अब आपको समझा जा जाएगा ठीक है 18 बेज थे तो 18 बेज़े ऐसे को ठीक है तो 123456789 10 12 13 14 15 16 17 18 ठीक है इधर तक हमारे 18 बेज और इधर को है 3 वेज 1 2 3 ठीक है ठीक है ठीक है और यह हमारा radius 1 कितना है 10 है radius 1 और उसके बाद outer radius 40 यान इधर से लेके इधर तक 40 distance है तो चलिए अब हम एक structure create करते हैं तो structure create करें पहले हम क्या करेंगे नोड और बीम लगाएंगे ठीक है तो नोड और बीम जैसे इधर से लगा लेते नोड पे क्लिक किया और बीम भी साथ में ही लगेगा आपका यह देखिए यह यह आपका एक बीम त्यार हो गया एसके बटन से बाहर आए और आप इन जितने भी बीम हमने भी बनाए उसको select करते हैं control button दबागे इसे भी select कर लें इसे भी select कर लें तो अभी हमने इस beam को select कर लिया है तो अब हम क्या करेंगे मार पास एक command है इदर transitional repeat के नीचे circular repeat ठीक है circular repeat एक command है तो circular repeat क्लिक करेंगे और हमें क्या करेंगे य एक्सिस के around beam create करने तो कितने बेज थे हमारे circular ship में 18 बेज थे ठीक है 18 बेज थे तो आप इदर 18 पे 18 टाइप करें और link step कर दें और okay ठीक है तो आपके पास एक grid create हो चुकी है ठीक है तो इदर से आप इसे अंचेक कर सकते हैं grid को तो यह देखिए आपके पास एक grid create हो गया है base create हो गया है तो हमें क्या करना है footing provide करनी है तो footing provide करने के लिए हमें जितने भी नोड एस circular platform है उसारे स्लेक्ट करने पड़ेगे तो उसके लिए हम जाएंगे select option पे select option पे गए node cursor पे क्लिक किया और जितने भी नोड हम सबको select कर लिया ठीक है यह सारे node select होगे अब हमें वापस से geometry tab में जाना है और geometry tab में हमें transitional repeat option पे click करना है और y axis पे click करना है और हमें footing लेना है downward को minus 3 meter की ठीक है माइनस 3 meter के हम footing लेंगे और link step पे click करेंगे और okay तो महार पास दिखे footing आ गई है ठीक है footing आ गई है महार पास अब हमें क्या करना है एक structure create करना है flows create करने है तॉप की और ठीक है तो हम क्या करेंगे view में जाएंगे view में जाने के बाद हम front view में क्लिक करेंगे front view में क्लिक कर लिया और select option में जाएंगे बीम कर सर्वे स्लेक्ट करके beam select कर लेंगे हमें दर से ठीक है तो यह हमने beam select कर लिया अब हम view option में जाके isometric view में चेक करेंगे कि बीम select होगा है कि नहीं तो देखे सारे वीम समारे select हो चुके है अब हमें क्या करना है transitional repeat पर जाना है तो में ट्री टैप में गए transitional repeat पर क्लिक किया और y axis पर क्लिक किया ठीक है default set spacing step spacing ठीक है कितने steps जाएगे हमें तो हम ले लेते हैं इदर six sorry three meter का steps step spacing ले ले लेंगे और number of steps डालेंगे हम six ठीक है number of steps याने की six floor ठीक है तो हम इसे क्या करेंगे link कर देंगे link steps पे क्लिक करेंगे और okay तो आपके पास देखे इस प्रकार का circular structure create हो जाएगा stat pro में तो ठीक है तो इस प्रकार आप radial grid के तरूँ एक circular structure को create कर सकते हैं ठीक है और view में जाके आप 3D rendering में देख सकते हैं कि कैसा structure दिखेगा यह दिखिए इस प्रकार से आप कहे का structure create हो गया है radial grid के तरूँ circular structure तो चलिए next वीडियो में मिलते हैं जिसमें हम discuss करेंगे properties के बारे में और materials के बारे में और इससे पहले हम सीखेंगे कि structure wizard के तरूँ आप structure को कैसे बना सकते हैं तो चलिए thank you for watching my tutorial next tutorial में मिलते हैं